जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है सतारह दिसंबर 2020। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चाहे आपका बैंकिंग का एग्ज़ाम है, रेलवे का है, एच पी SSC का या फिर एच पी पुलिस का, जितने भी आपके सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट के एग्ज़ाम हैं उन सभी के लिए आपका ये करंट अफेयर की वीडियो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि रहेगा आपके लिए एक साल का और कवर करवाएगा आपके आने वाले स्टेट और गवर्नमेंट के एग्ज़ामों को। इस बैच में आप अपनी तैयारी बिल्कुल बेसिक्स के साथ कर सकते हैं, जहां पर आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। तो जल्दी से जल्दी Vijaypath Defence Education में आप अपना श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, अमेरिका ने रूस से एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली खरीदने हेतु किस देश के रक्षा उद्योगों तथा उसके अध्यक्ष समेत तीन अन्य अधिकारियों पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो अमेरिका ने जो है वो रूस से एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीदने के लिए जो है वो किस देश के अन्य अधिकारियों पर प्रतिबंध लगाया है? तो उस देश का नाम क्या है? तो उस देश का नाम है तुर्की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, ऊर्जा संरक्षण दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो पूरे भारतवर्ष में ऊर्जा संरक्षण दिवस है वो मनाया जाता है चौदह दिसंबर को। ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल इसका सही है। फोर्टीन दिसंबर को पूरे भारतवर्ष में ऊर्जा संरक्षण दिवस जो है मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है, दक्षिण अफ्रीका टेस्ट टीम का नया कप्तान किसे बनाया गया है? तो जो हमारी साउथ अफ्रीका टीम है उसका टेस्ट टीम का जो नए कैप्टन बनाए गए हैं उनका नाम है Quinton de Kock. Most important question है। और अगर भारतीय क्रिकेट की बात करें तो उनके जो कप्तान हैं उनका नाम है विराट कोहली। नेक्स्ट वन है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने मुद्रा नोटों की प्राप्ति, भंडारण और भेजने के लिए किस शहर में एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो आरबीआई ने जो है वो एक मुद्रा जो है उनकी नोटों को प्राप्ति करने के लिए, भंडारण करने के लिए और भेजने के लिए किसी शहर में जो है एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का घोषणा की है। तो उस शहर का नाम है जयपुर। राजस्थान में ये पड़ता है और जयपुर को जो है वो पिंक सिटी के नाम से भी पूरे भारतवर्ष में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत के स्कूलों को बंद करने की घोषणा हुई है? तो उस राज्य का नाम है असम। और असम की सरकार ने स्कूलों को बंद करने का प्रस्ताव जो है वो जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पाकिस्तान और किस देश के बीच शाहीन हवाई युद्ध अभ्यास का आयोजन पाकिस्तान के सिंध के भलोरी में किया गया? तो पाकिस्तान और चाइना की जो हमारी Army है, उन्होंने जो है वो शाहीन हवाई युद्ध अभ्यास का आयोजन किया है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, भारत ने भी हाल में ही एक यूएसए के साथ जो है वो सैन्य अभ्यास किया है। आपको उस सैन्य अभ्यास का नाम जो है वो कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, हाल ही में मोरक्को और इसराइल ने किस देश की मध्यस्थता को अपने संबंधों को सामान्य करने पर सहमति व्यक्त की है? तो मोरक्को और इजराइल ने जो है वो अमेरिका की मध्यस्थता से अपने संबंधों को सामान्य करने की सहमति व्यक्त की है। मतलब अमेरिका के साथ जो है वो उनके कुछ समझौते हुए हैं, उनकी जो स्थिति है उनको सामान्य करने की कोशिश की जा रही है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग ने हाल ही में सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए किस नाम से श्वेत पत्र जारी किया है? तो नीति आयोग जो है उसका पुराना नाम था योजना आयोग, और नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं, प्रेजेंट के अध्यक्ष हैं, वो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री जो कि हैं नरेंद्र मोदी जी। इन्होंने जो है एक सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए एक विजन 2035 के नाम से एक श्वेत पत्र जारी किया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Vijaypath ने कोरोना काल में भी विजय हासिल की है। तो जो भारतीय सेना में चयनित युवा हैं उनको Vijaypath Defence Education की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं हैं। आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं CHSL और MTS का, जिसकी की लास्ट डेट एक्सटेंडेड हुई है 19 दिसंबर 2020। आप हमारा HP पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं जो कि रहेगा मिशन 2021 के लिए। सो आप हमारा whatsapp Group भी ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको free of cost study material provide करवाया जाता है और साथ में इस वीडियो की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।